रियासी के टुकसन गांव में गांव वालों ने बहादुरी का परचम दिखाते हुए ए प्लस कैटेगरी के दो आतंकियों को जिंदा पकड़ा है। न सिर्फ जिंदा पकड़ा है बल्कि आर्म्स एंड एमुनेशन तक रिकवर किया है। हम इस समय मौजूद हैं रियासी के माहौर में। हम आपको वो असला बारूद दिखाने वाले हैं जो गांव वालों की मदद से रिकवर हुआ है। ये तस्वीरों में आप देखिए, इन दोनों आतंकियों का नाम जो है इस ए के फोर्टी सेवन बंदूक में लिखा हुआ है। एक का नाम अफजल है और दूसरे का नाम ए प्लस कैटेगरी का जो आतंकी था जिसका नाम तालिब था, जो कि लश्कर से आतंकी संगठन से उसका ताल्लुक था। और तस्वीरों में आप साफ तौर पे देख सकते हैं मैगजीन जो है वो भी यहाँ पर रिकवर की गई है, ए के फोर्टी सेवन मैगजीन, उसके साथ साथ ग्रेनेड्स, पिस्टल और साथ में जो बुलेट्स राउंड है वो भी यहाँ पर रिकवर किए गए हैं। ये साफ तौर पे आप तस्वीरों में देख सकते हैं। वहीं तालिब से कल लगातार सुरक्षा बल, सुरक्षा एजेंसियां जो है वो पूछताछ कर रही थी, जिसके बाद रजौरी में एक बार फिर जो पूछताछ थी उसके उसके बाद खुलासा जो है तालिब ने किया और बड़ी मात्रा में रजौरी पुलिस ने भी आर्म्स एंड एमुनेशन जो है वो रिकवर किया। तस्वीरों में आप साफ तौर पे पिस्टल देख सकते हैं, ये मैगजीन जो है ये रिकवर की गई है और साथ में ये जो स्टिकी बम है ये भी रिकवर किया गया है। स्टिकी बम जो है ज़रूर सुरक्षा बलों के लिए एक चैलेंज बना है। यूपीजीएल साफ तौर पे आप अपने टीवी स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके साथ साथ भारी मात्रा में आर्म्स एंड एमुनेशन जो है वो यहाँ पर रिकवर किया गया है। तालिब वही आतंकी है जो कि रजौरी में कुछ समय पहले कोटरंका में जो ब्लास्ट हुआ था उसमें भी इसका नाम आया हुआ था और लगातार प्रयास कर रहा था कि किसी भी तरीके से जो रजौरी पुंछ वाला इलाका है उसके अंदर एक बार फिर आतंकवाद को रिवाइव करे। लेकिन इन सब के बीच वक्त रहते ही जो रियासी में जो गांव हैं उन्होंने वहां पर, वहां के लोगों ने बहादुरी दिखाते हुए ए प्लस कैटेगरी के दोनों खूंखार आतंकियों को दर दबोचा। आर्म्स एंड एमुनेशन जो है वो रिकवर किए गए। लेकिन इन सब के बीच आप देखिए कि किस तरीके से बड़ी कामयाबी जो है सुरक्षा बलों को यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है। हैंड ग्रेनेड्स देख रहे हैं, ए के फोर्टी सेवन राइफल जो है वो देख रहे हैं, यहाँ पर जो स्टिकी बॉम्ब्स है वो यहाँ पर है, यूपीजीएल ग्रेनेड्स यहाँ पर हैं, पिस्टल जो है वो यहाँ पर रिकवर की गई है रजौरी और साथ में तालिब से जब तालिब को पकड़ा गया उस समय भी गोला बारूद जो है वो बरामद किया गया। लेकिन इन सब के बीच लगातार पाकिस्तान में बैठे हुए आतंकियों के आका ये प्रयास कर रहे हैं कि आतंकियों की घुसपैठ जो है वो करवाई जाए और भारी मात्रा में आर्म्स एंड एमुनेशन जो है इस तरफ भेजी जाए। लेकिन सुरक्षा बलों के होते हुए आतंकियों के कोई भी मंसूबे जो है वो कामयाब नहीं होंगे और ये बड़ी आर्म्स एंड एमुनेशन की जो खेप है वो रिकवर की गई है। कैमरा पर्सन अनूप के साथ अंकित भट्ट, TV9 Bharatvarsh के लिए।